नमोनरेंजी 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 मित्रो आज हम बात करने जारहे हैं मुगा रतन के वारे में। मेरे साथ जुड़िये और पूरा एपिसोड देखिएगा ताकि आपको समझ में आए कि जो मुंगा पहनते हैं लोग उनको क्या क्या लाब हो सकता है मुंगा रतन की उत्पति कहां से हुई बगवान विश्णू के साथ इसका क्या सम्मंद है और मुंगा रतन की पैदा कहां स होती है मुंगा रतन की ग्रेविटी क्या है मुंगा रतन किस दातूं में पैढ़ना चाहिए मुंगा रतन क्या क्या लाब देता है और मुंगा रतन कौन सी उंगली में सबसे ज्यादा लाब देता है और कौन से चक्रों को ये लाब देता है कौन से मुलाधार चक्र है या क आँगा जैसे कि आपको पता है पूरे वर्ल्ड में साथ अरब से ज्यादा लोग आज विचरन करने पूरे के वपर और सभी को जोतिस के द्वारा मंत्रों के द्वारा किशने किसी पदिती के द्वारा किसी को किसी रूर। फ़कर होती कहां कहां पाया जाता है मुंगा रतन जो सबसे पहले सबसे पहले जो सबसे अच्छा रतन है कहां का रतन है जर्नली मुंगा रतन इंडिया का भी निकलता है हिंदुस्तान से भी निकलता है जिसको इंडियन कॉरल बोलते हैं इसके इलावा इटैलियन कॉरल होता है मुंगा र और बड़ी सारे Australia के अंदर बहुत अच्छा मुंगा निकलता है सबसे जादा जो Australian मुंगा आप देखेंगे और इससे पहले अगर देखें गहराई में जाके तो सबसे पहले निकलता था इटली का मुंगा जिसे आप कहते हैं इटेलियन मुंगा इटेलियन मुंगा में क्या खास बात होती है इटेलियन मुंगा हमेशा साइज का बड़ा होगा जैसे कि इतना बड़ा साइज होगा कि आपको दिखाता हूँ आज मैं इटेलियन मुंगा इटेलियन मुंगा हमेशा थिकनेस में बड़ा होगा, लंबाई में बड़ा होगा, हार्डनेस में काफी अच्छा होगा, ग्रेविटी बहुत अच्छी होगी, क्योंकि इटेलियन मुंगा जो है दोस्तों वो सबसे ज्यादा यूज होता है, लेकिन मैं एक एपिसोड और बनाऊंगा जो कि जपानी मु मुंगे पर रहेगा, उसमें क्या फर्क है, लेकिन सबसे ज्यादा जैसे कि आपको हम पहले बता चुके हैं, कि नीलम जब कश्मीर के नीलम की और सिलोन की नीलम की बात आती है, और बैंकों की नीलम की बात आती है, मेडा गासकर की नीलम की बात आती है, तो सबसे अच्छा तो सिटेर्था नहीं तो कि दmost i'a निधा सभसे ज़्यादा चलता है लेकिन मुगे के अंदर वैसा यहाँ जैसी ढाप मिद्व को लेंगे उसनी फंटirasट मिलेंगा कौल्टी में इंडियन मुंगे की ग्रेविटी बिल्कुल ना कि समाने इंड्यन буह वह इतना लाब आपको देई नहीं पाएगा आपके बलड संचार में इतना ज्यादा लाब नहीं देपाएगा जितना कि आपको इटेलियन मुंगा देगा अब मैं आपको बता दू जो मुंगा रतन है मुंगा रतन दोस्तों इतना ज्यादा अच्छा इतना पावरफुल है मुंगा रतन समुद्र स कर दो के आता है और एक बनाता है और उस पड़ को अपना घ्शुल स्व और फॉले यानि कि तरीके से एक जीव के द्वारा निर्मान किये पड़ को मुगा अरतन कहा जाता है जो कि समुद्र के अंधर 300 से लेके 1500 मेटर की गहराई में पाया जाने वाला red मुंगा होता है 300 मेटर मिनिमम आप समुदर के गहराई में जाएंगे तो आपको जो मुंगे करmost पेड नहीं दिखाई देने लगेंगे मुंगे का रतन बड़ा बिना पत्ते वाला होगा सूखा ड्राइनेस जैसे अपने सूखे पेड नहीं होते इस प्रकार से रेड कोरल होता है रेड कोरल क्या क्या काम करता है रेड कोरल दोस्तों जिनको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है जिनके ब्लड में खून की कमी की प्रॉब्लम रहती है जिनको ब्लड नहीं बनता जिनके खुण के सबसे जिए जादा एलजी रहती है जिनको आइस इनफेक्शन जादा होता है जिनको ब्लड एलर्जी जादा होती ए फोड़े फुंसी ज्यादा होते हैं जिनके उपर हेल्थ में आप देखेंगे जिनको पेट की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है ऐसे लोगों को तो मुंगा रतन जो है दोस्तों वो वर्दान होता है और ऐसा वर्दान की मुंगा रतन यदि आपने पहन लिया तो आपको सबसे ज्यादा लाब देगा मुंगा रतन जो डॉक्टर सरजरी करने वाले डॉक्टर होते हैं जो लोग हॉस्पिटल के अंदर जो मुंगा रतन जो लोग हॉस्पिटल में काम करते हैं सरजरी करते हैं चीड़ फार का काम करते हैं उनको दोस्तों मुंगा रतन सबसे ज्यादा लाब देता है इसके बाद युद्ध अभ्याश करते हैं जो सैनिक है सैनिक में सहस के लिए confidence के लिए मौंगा रतन बहुत अच्छा होता है फिर इसके बाद बात करेंगे जो मौंगा रतन है पुलिस प्रशासन में जो देश की सेवा करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि मौंगा सहस का प्र जाद रहें confidence की कमी की वजह से जो इंटर्वियू में असफल होते हैं उनके लिए भी लाल मुंगा वर्दान साबित होता है लाल मुंगा, रेड कोरल, मंगल ग्रह का सबसे अच्छा रतन जब आपकी concentration level आपका बहुत ज्यादा खराब हो जाए जब आपका energy level बिल्कुल डाउ हो जाए उस जोश को बढ़ाने के लिए भी मुंगा रतन बहुत अच्छा रहता है जो ठेकेदारी का business करते हैं, construction का काम करते हैं, जो घर बना करके बेचते हैं, builder just like, ऐसे लोगों को भी लाल मुंगा रतन बहुत ज्यादा फाइदेवाला होते हैं, मुंगा रतन दोस्तों अपने आप में बहुत ही खास है, बहुत शानदार होता है, चमकदार होता है, लेकिन मुंगा रतन की पॉलिश करने से पहले बिल्कूल एकदम साधारन लकडी की जैसा दिखने वाला होता है, लेकिन जैसे इसको रगडते हैं, पॉलिश करते हैं, इसको गिस्ते हैं, एकद दाय हार चक्र मुला धार चक्र दोस्तों जब तक जागरित नहीं होता तब तक वाख्य के जो मुलाधार करने के लिए अधिवेट करना पड़ता है और मुलाधार को प्रवाल जो मूंगा रतन है दोस्तों ये जो रतन है ये आपके मूला दहार को जागरित करने में सबसे ज़्यादा सुपोर्टिव रहता है और जिसका मूला दहार चक्र जागरित हो गया वो इंसान जिंदिगी में कभी पीछे मुड़के नहीं देखता अब मैं आपको बता विष्णु ने वारा अवतार लिया था वारा आफ तार आप देखेंगे जो वारा का एक सुवर के जैसे एक घीव का मुख लगा हुआ होगा बगवान विष्णु के और ऐसा एक वो जिसको वारा बोलते हैं वारा जो दो सिंग के ऊपर वह अपना पिर्थवी को उठा के लेके आरे एक सींग के ओपर उठाके लेके आरे ऐसा चित्र आपने बहुत जेहें देखा होगा तो दोस्तों जब व्रावतार हुआ तो उनोंने धर्ती को समुद्र से निकाल करके जैसे धरती जब खतम होने लगी तो बाहर लेके आ रहे थे तो जैसे जब धरती को नीचे से उठाया जैसे जो घर्षन हुआ उस घर्षन के बल के कारण उस घर्षन के दोरान मंगल ग्रह की उत्पति हुई यानि मंगल ग्रह का जन्म हुआ और मंगल रतन दोस्त तो मागे जो मंगल गैए ववसास का इसमें कमी रहती इसमिल का मतलब मंगल कमजोर हें या मंगल नीच राशी है यह मंगल अस्त है या मंगल बकरी है और जिनका मंगल प्रोंग और 20 हो जाए ऐसा व्यक्ति क्रिमिनल भी बन जाते हैं जगड़े के अंदर हमेशा उतारू रहते हैं तो क्योंकि मंगल गर है जिसकी कुडली में अच्छा है या बूर है उससे उसकी बॉड़ी में एनर्जी लेवल का पता चलता है दोस्तों आपकी जानकरी के लिए बता दूँ जो मुंगा रतन है जो इजिफ्ट की जो मारानी थी इजिफ्ट की मारानी के आज भी आप जितने पुराने चित्र देखेंगे जितने जेवरात देखेंगे गहने देखेंगे वो मुंगा रतन पहनती थी हमारी जो सब्वेता है कहीं ने कहीं ग्रीक रोमन और इजिफ्ट के सा व्रिताक साथ में हमारे सब्भन जूरते हैं आपको पता है इजिप्ट के अंदर गरीक के अंदर रोमन के अंदर मंगल गर्या को मार्स देवता के नाम से गोड ओफ मार्स के scientific नाम से जाना जाता है जो मार्स मार्स की पूजा दूसरी कंट्री में भी बहुत ज्यादा की जाती है, बहुत सारी कंट्रियों में मंगल की पूजा होती है, हम लोग मंगल देव कहते हैं, अंगारक देव कहते हैं, या ओम अंगारक आएनम मंतर के द्वारा हम जब करते हैं, लेकिन वो लोग मार्स के नाम से जाने जाते हैं, और लाल मंगे के जेवरात बना पहन लीजिए मुंगा रतन किसी भी प्रकार की आसुरी शक्तियों को दूर बगाने में दोस्तों सहिक होता है मुंगा रतन अपने आप में खास है अपने आप में ये चमतकारी का इतना चमतकारी का कि आप सोच ही नहीं सकते मुंगा रतन मुंगा रतन दोस्तों कई रंगों में आता है जैसे आप सबसे ज़्यादा जो परसिद्ध वो क्या है लाल मुंगा है और लाल मुंगा में एक आता है बलड रेड मुंगा खून के जैसे रंग वाला मुंगा एकदम लाल रक्तकन जैसा एकदम लाल उसके बाद आता है एकदम लाइट कलर का मुंगा इसके बाद आता है सिंदूरी मुंगा और आपकी जानकरी के लिए बता दूँ मुंगा ब्राउन कलर के अंदर भी आता है वाइट कलर का मुंगा भी आता है मुंगा ब्लैक कलर का मुंगा भी आता है काला मुंगा तंतर में यूज होता है काले मुंगे के अंदर बहुत ज़्यादा एक अलग प्रकार की एनर्जी होती जो मैं भी बता नहीं सकता आपको जो दोस्तो मुंगे का रतन है वो अपने आप में खास है और मुंगा रतन यदि आप मन से पहनते हैं तो उसके रिजल्ट कुछ और होंगे दोस्तों मैं आपको बता दूँ मुंगा रतन पहनने के लिए सबसे जो अच्छा दिन है वो मंगलवार का दिन होता है और मंगलवार के दिन मंगल की होरा में यह शुब के चोगरिया में मुंगा रतन पहनना चाहिए मुंगा रतन सबसे अच्छी जो धातू है मुंगा रतन की वो रहती है तबजल्ज नहीं किया जासकता सूरियन और मंगल दोनों का जो दहत्तु कहीने कहीन je इसा लक्षमी योग जिन की ऐखे हैं उनको दोस्तो मुंगा हमेशा चांदी में ही अच्छा रहता है लेकिन जर्नली जिसका डिपेंड ओन योर होरोस्कोप कि आपके ग्रह नक्षत्र कैसे हैं आपके दशा कैसी चल रही है आपकी परिशानी क्या है उसके अकोडिंग भी एक अच्छा जोतिस आपको चांदी सोना या तांबे की दातू सोच समझ के पहननी चाहिए ज्यादा अल लावा पहनने का जो सबसे बढ़िया इसका दिन रहता है मंगलवार है शुब मोहुरत में पहनना जाएगा और मंत्र बोलेंगे ओम अंगार का आए नमैं यह मंत्र आपने बोलकर के सिच्द पहनने पहनने पहनना है दोस्तो मुंगा रतन आपकी जान नौलिज के लिए बता दू आज के दिन इतना ज्यादा डुप्लिकेट मुंगा आ रहा है क्योंकि इटली का मुंगा बहुत कम हो गया है इटली के अंदर मुंगे की मात्रा जो पहले निकलता था जितनी क्वांटिटी में अभी उतनी क्वा हडियों का मुंगा भी बनता है जो पशू की हडियां आती है उसका मुंगा भी बनता है मार्केट में ऐसा मुंगा जो आपको आप पता नहीं कर सकते जर्नली आम आदमी के लिए हड़ी का मुंगा भी लोग पैना देती है और बहुत सारे लोग कहते है नरायन जी मुंगे क पानी की बूंद रखते हैं तो मौंगे के उपर से पानी नीचे नहीं गिरता इसका मतलब मौंगा असली है यह सब बुल्शी टुपाई है यह फालतु बाते हैं एक तब बैकार बाते हैं बिल्कुल आपने ऐसी बात पर यकिन नहीं करना दोस्तों क्योंकि बांस के दौरा ज मौंगा एक लकडी है तो बांस की लकडी पर कलर करके उसको भी अंगूठी में पहना देते हैं ऐसे ऐसे लोग कलाकार बैठे हैं मौंगा पश्चू की हडियों के अलावा कांच का बनता है प्लास्टिक का बनता है और ऐसे ऐसे चीजों के आग पत्थर का भी मिट्टी का बनने लग गया तो आप सोच नहीं सकते ऐसे कई सारी चीजें देखेंगे जो असली मौंगा होगा दोस्तों उसके उपर पाने की बूंद का कोई कनेक्शन नहीं है कि रहेगी और गिर जाएगी और नकली के उपर नहीं गिरेगा ऐसा कोई कनेक्शन नहीं है आप बिलकुल इन चब ब्रह्मों में ना पड़े दूसरी बात दोस्तों मैं बता दूँ कि मुंगा रतन आप देखेंगे मुंगा एक लकडी होता है और मुंगे रतन के अंदर ऐसे कटे फटे चांसे हो सकते हैं छेद हो सकते हैं, होल हो सकते हैं क्योंकि मुंगा रतन दोस्तों नैचुरल है और मुंगा रतन देखिए ट्रेंगुलर भी आता है आप ध्यान से देखेंगे मुंगा ट्रेंगुलर रतन भी आता है और लेकिन मुंगा होना ओरिजिनल चाहिए आप ट्रेंगुलर ले सकते हैं कैप्शूल की सेव में ले सकते ह चिशी है गने दो बूल आ है और सेनन तो अप मेर को ब close up घ्रमगी तो यह मेरा एपीसोड मा आपको जानकारी के लिए मोना चाहिए आना मी का औंगिला यानि के रिंग फिंगर और दूसरा है चीची उंगली अगर आपने मुला धार चकर को एक्टिवेट करने तो चीची उंगली में पहनिए और एस्टोलोजी के लिए रेमिडी से डालते हैं तो आप रिंग फिंगर में मुंगा पहने हैं अगर आपको कहीं पर विश्वास नहीं हो रहा तो मेरे यहां पर भी आप फोन करके अपना का उडर मंगवा सकते हैं और हम क्या करती हैं अंगुठी को दोस्तों पूरी तरuses पूजा पाट करते हैं अंगुठी की बिदी विदान शांदर गल्द के अंगुठी बनाते हैं ऐसा एक ध्या zorो हैं यह एक एक आपको रिंग साइजर मिलेगा आप अपने नजदीक के इस उसमें आपने अपनी उंगली में साइज डालना है और इसकी जो यहां की फोटो खिंच के इस नंबर की या इस यह नंबर हमें बताना है कि यह नंबर मुझे पूरा आ रहा है बस ध्यान रहे कि यह जब आप पहनेंगे इस तरीके से लूज ना रहे पूरा टाइट का और उस रिंग को प्रान प्रतिष्टा की जाती है गव शाला के मिटी के द्वारा गव मुत्र के द्वारा गाय के दूद के द्वारा गाय के द्वारा घी और दही के द्वारा पंचा मृत के द्वारा और रामिश्वरम के अंदर जो कुंड बने हुए हैं उन कुंडों के जल के द्वारा गंगा यमना के जल के द्वारा तीर्थूं के जल के द्वारा दोस्तों बड़े एक बिदी विद्यान से जैसे मंदिर में मूर्ती की प्रतिष्टा होती है दोस्तों इस प्रकार से हम आपके रतनों की प्रतिष्टा करके और अभिमंतृत करके आपको वह रतन देखते हुए हम कोशिश कर रहे हैं कि हम आपको जादा से जादा अच्छी से जानकारी दें जिसके अंदर आप जीवन में कभी कहीं दोखा ना खा सकें और जीवन में आप अगर सर हो सकें आप आगे बढ़ सकें इसी के साथ दोस्तों मैं आपसे आग्या चाहूंगा और एक एपिसोड आते हैं तब आपके पास एक मैसेज आ जाएगा कि आपको नारायन जी का नया एपिसोड आया है तो आप देख सकते हैं तो दोस्तों इस प्रकार से आप जुड़े रहिए और मेरा नाम डॉक्टर नारायन आचारिया चंडिगर से हूं मेरा मोबाइल नंबर 90116 पेंटा-4 यानि पांच बार 4 लगता है नास्ट में यह मेरा नंबर है दोस्तों नारायन गुरुजी के नाम से जाने जाते हैं और नारायन डॉक्टर नारायन अचारिया के नाम से जाने जाते हैं तो आप मुझसे परसेनली मिल भी सकते हैं और टेलिफॉन के लिए यदि मुझसे संपर्ण करना चाहते हैं तो जो हमारा फीस का प्रोसीजर रहोऊऊ आप पे कर के भी मुझसे बात कर सकते हैं राय ले सकते कुण्डी दिखा के भिआ उल्स्केशन कर सकते हैं अगा दिजीनोंद नाई जीमन दिनोंद लाहें जीनरकल में